बच्चों, आज हम Do Belo Ki Katha पाठ के अभ्यास प्रश्नों को करेंगे।
नमस्कार सभी को, Hindi Kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
कांजी होश में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती होगी? तो इसका उत्तर होगा, कांजी होश में आवारा व बेसहारा पशुओं को कैद करते थे, बाद में उनकी नीलामी कर उनको बेच दिया जाता था। कहने का अर्थ है कि कांजी होश एक प्रकार से पशुओं की जेल थी, अतः उसके मालिक का यह दायित्व होता था कि वह उन्हें जेल में सुरक्षित रखे तथा भागने न दे। इस कारण हर रोज उनकी हाजिरी ली जाती होगी। छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? छोटी बच्ची की माँ मर चुकी थी, सौतेली माँ उसे मारती रहती थी। इधर बैलों की भी यही स्थिति थी। गया उन्हें दिन भर खेत में जोतता, मारता पीटता और शाम को सूखा भूसा डाल देता। छोटी बच्ची महसूस कर रही थी कि उसकी स्थिति और इन दोनों बैलों की स्थिति एक जैसी है, तो उनके साथ अन्याय होता देख उसके मन में बैलों के प्रति प्रेम उमड़ आया। कहानी में बैलों के माध्यम से कौन-कौन से नीति विषयक मूल्य उभर कर आए हैं? तो इस कहानी में हमने जाना कि सरल, सीधा और अत्यधिक सहनशील होना पाप है। बहुत सीधे इंसान को मूर्ख या गधा कहा जाता है। दूसरा, इसलिए मनुष्य को अपने अधिकारों के लिए संघर्ष करना चाहिए, जैसा कि दोनों बैलों ने किया। आज़ादी बहुत बड़ा मूल्य है, इसे पाने के लिए मनुष्य को बड़े से बड़ा कष्ट उठाने को तैयार रहना चाहिए, जैसे दोनों बैलों ने भी अपनी आज़ादी के लिए बहुत सारे कष्ट उठाए। साथ ही समाज के सुखी संपन्न लोगों को भी आज़ादी की लड़ाई में योगदान देना चाहिए। जब दोनों बैलों को बंधक बनाकर ले जाया जा रहा था तो जो उनके संगी साथी थे, दूसरे पशु जो आराम से बैठे जुगाली कर रहे थे, वो पशु इन दोनों की तरफ देख भी नहीं, नहीं रहे थे। तो कहने का अर्थ है कि समाज के सुखी संपन्न लोगों को भी आज़ादी की लड़ाई में योगदान देना चाहिए। प्रस्तुत कहानी में Premchand ने गधे की किन स्वभावगत विशेषताओं के आधार पर उनके प्रति रूढ़ अर्थ यानी मूर्ख का प्रयोग न कर किस नए अर्थ की ओर संकेत किया है?
तो इस कहानी से हमने जाना कि गधा सबसे बुद्धिहीन प्राणी माना जाता है। यदि किसी को मूर्ख कहना चाहते हैं तो हम उसे गधा कह देते हैं। गधा मूर्ख के अर्थ में रूढ़ हो गया, यानी ये बात पुरानी हो गई, सबके मन में बैठ गई है। परंतु लेखक ने इसे सही नहीं माना। क्यों नहीं माना? क्योंकि गधा अपने सीधेपन और सहनशीलता से किसी को हानि नहीं पहुंचाता, जबकि गाय, कुत्ता और बैल जैसे जानवर कभी-कभी क्रोध कर देते हैं, पर गधा ऐसा कभी नहीं करता है। गुणों के विषय में वह ऋषि मुनियों से कम नहीं है। किन घटनाओं से पता चलता है कि हीरा और मोती में गहरी दोस्ती थी? तो इसके लिए हमने इस पाठ में बहुत सारी घटनाएं देखी जिनसे हमने जाना कि हीरा और मोती के बीच बहुत गहरी दोस्ती थी। जैसे पहली घटना, दोनों एक साथ गाड़ी में जोते जाते थे तो यह कोशिश करते थे कि गाड़ी का अधिक भार दूसरे साथी के कंधे पर ना आकर उसके अपने कंधे पर आए। तो इस बात से पता चलता है कि दोनों एक दूसरे का कितना ध्यान रखते थे। दूसरी घटना, गया ने हीरा के नाक पर डंडा मारा तो मोती से ये सब देखा नहीं गया। वह हल, रस्सी, जुआ, जोत सब लेकर भाग पड़ा। उससे हीरा का कष्ट देखा न गया। तो इस घटना से भी पता चलता है कि उन दोनों के बीच बहुत गहरी दोस्ती थी। तीसरी घटना, जब मटर के खेत में मटर खाकर दोनों मस्त हो रहे तो वे सींग मिलाकर एक दूसरे को ठेलने लगे, यानी एक दूसरे को धक्का देने लगे। अचानक मोती को लगा कि हीरा क्रोध में आ गया है क्योंकि वह पीछे खाई में गिर गया था। तो ये बात जानकर वह पीछे हट गया। उसने दोस्ती को दुश्मनी में बदलने से रोक लिया। तो इस घटना से भी पता चला कि उन दोनों के बीच गहरी दोस्ती थी। चौथी घटना, जब उनके सामने विशाल का यानी बहुत बड़ा सांड आ खड़ा हुआ तो उन्होंने योजना पूर्वक एक दूसरे का साथ देते हुए उसका मुकाबला किया। सांड एक पर चोट करता तो दूसरा उसकी देह में अपने नुकीले सींग चुभा देता। इस तरह दोनों ने मिलकर सांड को बेहोश कर दिया। पांचवी घटना, मोती मटर के खेत में मटर खाते खाते पकड़ा गया, लेकिन उस वक्त हीरा उसे अकेला विपत्ति में देखकर वापस आ गया। वह भी मोती के साथ पकड़ा गया। तो इस घटना से भी पता चलता है। अगली घटना, कांजी होश में हीरा ने दीवार तोड़ डाली, उसे रस्सियों से बांध दिया गया। इस पर मोती ने उसका साथ दिया। पहले तो उसने बाड़े की दीवार तोड़कर हीरा का अधूरा काम पूरा किया, फिर उसका साथ देने के लिए उसी के साथ बंध गया, यानी उसको छोड़कर भागा नहीं। तो इन सब घटनाओं से हमें पता चलता है कि उन दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी।
लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, यह भूल जाते हो। हीरा के इस कथन के माध्यम से स्त्री के प्रति Premchand के दृष्टिकोण को स्पष्ट कीजिए। लेकिन औरत जात पर सींग चलाना मना है, हीरा के इस कथन के माध्यम से यह पता चलता है कि Premchand नारी जाति का अत्यधिक सम्मान करते थे। साथ ही लेखक ने यह भी कहना चाहा कि जब पशु भी नारी जाति का सम्मान करते हैं तो मनुष्य को नारी जाति का सम्मान हर स्थिति में करना चाहिए। किसान जीवन वाले समाज में पशु और मनुष्य के आपसी संबंधों को कहानी में किस तरह व्यक्त किया गया है? तो इसका उत्तर होगा कि किसान जीवन में पशुओं और मनुष्यों के आपसी संबंध बहुत गहरे तथा आत्मीयता से भरे रहे हैं। किसान पशुओं को घर के सदस्य की भांति प्रेम करते हैं और पशु भी अपने स्वामी के लिए जी जान देने को तैयार रहते हैं। झूरी हीरा और मोती से बहुत स्नेह रखता था, ये हमने कहानी में देखा। तभी हीरा मोती बार-बार अपने थान पर लौट रहे थे, वो भी इतनी सारी मुसीबतों को झेलकर। उनकी स्वामी भक्ति देखकर गांव वाले भी उनका अभिनंदन कर रहे थे। इससे पता चलता है कि किसान अपने पशुओं से मानवीय व्यवहार करते हैं। इतना तो हो ही गया कि नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। मोती के इस कथन के आलोक में उसकी विशेषताएं बताइए। मोती के इस कथन से पता चलता है कि वह परोपकारी स्वभाव वाला प्राणी है। कैसे? वह बाड़े की कच्ची दीवार को तोड़कर नौ दस प्राणियों को भगाता है ताकि उनकी जान बच जाए। साथ ही जो दो गधे थे वो जाना नहीं चाहते थे, परंतु उनकी भलाई सोचकर उनको भी मोती बाहर निकाल देता है। तो इस सब घटना से पता चलता है कि मोती परोपकारी स्वभाव वाला प्राणी है। साथ ही मोती सच्चा मित्र भी है, जो हर परिस्थिति में अपने मित्र का साथ देता है और अंत में कांजी होश में हीरा को अकेला छोड़कर भी नहीं जाता है। और क्या पता चलता है कि वह आशावादी भी है, उसे विश्वास है कि ईश्वर उनकी जान अवश्य बचाएंगे और अंत में ईश्वर ने उनकी जान बचाई भी। आशय स्पष्ट कीजिए। अवश्य ही उनमें कोई ऐसी गुप्त शक्ति थी जिससे जीवों में श्रेष्ठता का दावा करने वाला मनुष्य वंचित है। इन पंक्तियों से हम क्या समझते हैं कि ये बात हीरा और मोती के लिए कही गई है। जब हीरा और मोती बिना कोई वचन कहे एक दूसरे के मन की बात समझ जाते। यद्यपि मनुष्य स्वयं को सब प्राणियों से श्रेष्ठ मानता है, किंतु उसमें यह शक्ति नहीं होती, उसको अपनी बात बताने के लिए बोलना ही पड़ता है। उस एक रोटी से उनकी भूख तो क्या शांत होती, पर दोनों के हृदय को मानो भोजन मिल गया।
ये पंक्तियां उस समय की है जब हीरा और मोती गया के घर पर बंधे हुए थे और वो लड़की उन दोनों को एक एक रोटी खिलाती है। हीरा और मोती गया के घर बंधे हुए थे। गया ने उनके साथ अपमानपूर्ण व्यवहार किया था, इसलिए वे दुखी थे। परंतु उसी वक्त एक नन्ही लड़की ने आकर उन्हें एक रोटी ला दी। तो उस रोटी से उनका पेट तो नहीं भर सकता था, परंतु उसे खाकर उनका हृदय जरूर तृप्त हो गया, यानी उनके हृदय को बहुत संतुष्टि मिली, क्योंकि उन्होंने बालिका के प्रेम का अनुभव कर लिया और इस बात से वो प्रसन्न हो उठे। गया ने हीरा मोती को दोनों बार सूखा भूसा खाने के लिए दिया, क्योंकि इनमें से कौन सा उत्तर आएगा? गया पराये बैलों पर अधिक खर्च नहीं करना चाहता था। गरीबी के कारण खली आदि खरीदना उसके बस की बात न थी। वह हीरा मोती के व्यवहार से बहुत दुखी था या उसे खली आदि सामग्री की जानकारी न थी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? गए। वह हीरा मोती के व्यवहार से दुखी था, इसलिए उनको सूखा भूसा दे रहा था। रचना और अभिव्यक्ति। हीरा और मोती ने शोषण के खिलाफ आवाज उठाई, लेकिन उसके लिए प्रताड़ना भी सही। हीरा मोती की इस प्रतिक्रिया पर तर्क सहित अपने विचार प्रकट करें। तो ये हमने कहानी में देखा कि हीरा और मोती ने शोषण के खिलाफ आवाज भी उठाई थी और इसके लिए बार-बार उनको कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ा। हीरा और मोती शोषण के विरुद्ध हैं, वे हर शोषण के विरुद्ध आवाज उठाते रहे हैं। उन्होंने झूरी के साले गया का विरोध किया तो उन्हें बदले में सूखा भूसा और डंडे खाने पड़े। फिर कांजी होश में अन्याय का विरोध किया तो बंधन में पड़े, उन्हें यानी उन्हें बांध दिया गया और उन्हें भूखे भी रहना पड़ा। मेरा विचार है कि हीरा और मोती का यह कदम बिल्कुल ठीक था। यदि वे कोई प्रतिक्रिया न करते तो उनका खूब शोषण होता, उन्हें गिड़गिड़ाकर मन मारकर अपने मालिक की गुलामी करनी पड़ती। साथ ही वे अपने दर्द को व्यक्त भी न कर पाते, परंतु अपना विद्रोह प्रकट करके उन्होंने मालिक को सावधान कर दिया कि उनका अधिक शोषण नहीं किया जा सकता। क्या आपको लगता है कि ये कहानी आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत करती है? तो हाँ, ये कहानी आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत करती है। हीरा मोती ने अपनी परतंत्रता यानी गुलामी से मुक्ति पाने के लिए नाना प्रकार की कठिनाइयाँ सहन करी और मृत्यु के करीब जाकर भी वे अंततः अपने घर वापस आ गए। हीरा मोती गया के घर से पहली बार रस्सी तुड़ाकर आ जाते हैं। वे दोबारा गया के घर जाते हैं तो उन्हें अपमानित और प्रताड़ित होना पड़ता है और भूखा भी रहना पड़ता है। वहां से भागने पर उन्हें सांड रूपी मुसीबत का सामना करना पड़ता है। अंत में कांजी होश में बंद होना तथा कसाई यानी जो डढियल उनको लेने के लिए आता है उसके हाथों बिकना तथा इसके उपरांत भी बचकर झूरी के पास आ जाना आदि आज़ादी की लड़ाई की ओर संकेत करती है।
बस इतना ही काफी है, या फिर मैं भी जोर लगाता हूँ। यहाँ पर ही और भी वाक्य में किसी बात पर जोर देने का काम कर रहे हैं। ऐसे शब्दों को निपात कहते हैं। कहानी में से पांच ऐसे वाक्य छांटिए जिनमें निपात का प्रयोग हुआ है। जैसे उदाहरण के लिए सबसे पहले ही वाला देखते हैं। दोनों साथ उठते, साथ नांद में मुंह डालते और साथ ही बैठते थे। एक ही विजय ने उसे संसार की सभ्य जातियों में गण्य बना दिया। ज्यादा से ज्यादा मेरी ही गर्दन पर रहे। ऐसे ही ही वाले और वाक्य बच्चों आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। अब भी वाले देखते हैं। कभी कभी उसे भी क्रोध आ ही जाता है। उसके चेहरे पर असंतोष की छाया भी न दिखाई देती। गधे का एक छोटा भाई और भी है। एक मुंह हटाता तो दूसरा भी हटा लेता था। ऐसे ही भी वाला एक वाक्य आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। रचना के आधार पर वाक्य भेद बताइए। तो बच्चों वाक्य के तीन भेद होते हैं, उनमें से आपको बताना है। साथ ही उपवाक्य छांटकर उसके भी भेद लिखिए। जैसे दीवार का गिरना था कि अधमरे से पड़े हुए सभी जानवर चेत उठे। तो बच्चों ये कौन सा वाक्य है? ये मिश्र वाक्य है। इसका उपवाक्य क्या है? अधमरे से पड़े हुए सभी जानवर चेत उठे। इस उपवाक्य का भेद क्या है? संज्ञा उपवाक्य। सहसा एक डडियल आदमी जिसकी आंखें लाल थी और मुद्रा अत्यंत कठोर आया। ये कौन सा वाक्य है? ये भी मिश्र वाक्य है। इसका उपवाक्य है जिसकी आंखें लाल थी और मुद्रा अत्यंत कठोर। इसका भेद है विशेषण उपवाक्य, क्योंकि यहाँ पर ये इस डडियल की विशेषता बता रहा है। हीरा ने कहा गया के घर से नाहक भागे। तो बच्चों ये भी मिश्र वाक्य है। इसका उपवाक्य है गया के घर से नाहक भागे। इसका भेद संज्ञा उपवाक्य। मैं बेचूंगा तो बिकेंगे। इसका वाक्य भेद होगा मिश्र वाक्य, उपवाक्य होगा तो बिकेंगे, और इसका भेद होगा क्रिया विशेषण उपवाक्य। अगर वह मुझे पकड़ता तो मैं बेमारे न छोड़ता। तो बच्चों ये भी मिश्र वाक्य है। इसका उपवाक्य तो बेमारे न छोड़ता, भेद इसका क्रिया विशेषण उपवाक्य। कहानी में जगह जगह मुहावरों का प्रयोग हुआ है। कोई पांच मुहावरे छांटिए और उनका वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो बच्चों कुछ मुहावरे मैं बता रही हूँ और एक दो आप बता सकते हो। जैसे नौ दो ग्यारह होना वाक्य में प्रयोग कैसे करना है? मेरे हाथ में डंडा देखकर बिल्ली नौ दो ग्यारह हो गई।
गम खा जाना, इसका वाक्य होगा, भारत के मजदूर इतने स्वाभिमानी हैं कि वे गम खा जाते हैं, हाय तौबा नहीं मचाते। ईंट का जवाब पत्थर से देना, इसका वाक्य में प्रयोग, ये दुनिया उसी को सम्मान देती है जो ईंट का जवाब पत्थर से देना जानता है। दांतों पसीना आना, इसका वाक्य में प्रयोग, क्रिकेट के मैदान से कुत्ते को बाहर खदेड़ने में माली को दांतों पसीना आ गया। कसर उठाना, इसका अर्थ है कोई कमी न छोड़ना। वाक्य में प्रयोग, राम मालिक के कहने पर हर काम कर देता है, किसी प्रकार की कोई कसर नहीं उठा रखता। इस पाठ के सभी भाग, तो बच्चों इस पाठ के मैंने तीन भाग बनाए हैं, तो उन सबको एक बार फिर से पढ़ो व समझो। Do Belo Ki Katha के लेखक कौन है, उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। साथ ही इस पाठ में आए कोई एक मुहावरे को आपको बताना है। ऐसे सभी बच्चे एक एक मुहावरा बताते जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि इस पाठ में कितने मुहावरे आए। साथ ही सुझावों व सुधारों के लिए कमेंट बॉक्स में लिखें।
अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।